आइस वेलकम टू पाकिस्तानी रिएट रेक्शन तो कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब पढ़िया होंगे मज़े में होंगे खुश होंगे आपाद होंगे हमारी दॉआ यही है आप हमेशा हंसते रहें मुस्कोराते रहें खुद भी खुश रहें दूसरों भी खुश रखे चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर दें बेल आइकन को जुरूर प्रेस कर दें ताके आपको आने वाले हर निव वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके मैं नाम है मुदा सेर मैं मुबश्चर सो आज काफी जाधा कमाल के होने लगी है बहुत जाधा गाइस यह वीडि मैं सारी सिचुएशन बदल दिया अब किस तरह की सिचुएशन है क्या किया बारत ने यह वीडियो देखेंगे तब सभी से हमें आइडिया मिलेगा बिना किसी देरी के देखते हैं हिंदी नौलिज शो का वीडियो इनकी वीडियो का लिंक मिल जागा आप लोगों को डिस् सबसे बड़ा नाम था विस सभी देश मिलकर भारत को खुब सुना रहे थे और भारत को तरह तरह की सलाह भी दी जा रही थी कि ऐसा मत करो वरना इससे सब मुश्किल में फसेंगे और इस पूरे इवेंट से हो रहा यह था कि भारत की छवी बहुत खराब हो रहे थी भारत क वो मुनाफा खोर की तरह दुनिया भर में पेश किया जा रहा था कि भारत आपदा में अवसर ढूंड रहा है जबकि पूरे मामले की सच्चाए कुछ और थी इतना ही नहीं इन देशों ने भारत की बात भी नहीं सुनी पूरे तरीके से लेकिन आज भारत ने एक बहुत ब पर पूरा बैन लगा दिया अब इस बैन से यूरोपेन देश भढ़क गए थे उनका कहना यह था कि इससे तो दुनिया भर में अनाज की कीमते बढ़ने लगेंगी क्योंकि रूस और यूक्रेन से अनाज वैसे भी नहीं आ रहा है भारत भी एक्सपोर्ट करना बंद कर दे कि अगर कोई भी देश हमारी शरण में आएगा सरकारी लेवल पर हम उसे अनाज जरूर देंगे और अनाज और सस्ते दामों पर भी दे देंगे भारत ने भी कहा था कि बैन लगाने का बस यही कारण है कि जो प्राइवेट खरीदारक है दुनिया भर में वह भारत से की लोग का रहे है कि जब भारत का अनाज आना मार्केट में बंद हो जाएगा भारत सारा अनाज बेच लेगा उसके बाद जब अनाज की कीमते बढ़ने लेगे तब यह लोग अपना अनाज मार्केट में बेचेंगे और आम सोची तर परकिस्तान में होता है को प्राइवे कीमते बढ़ने लगी और अनाज की वैसे भी कमी होने लगी क्यों कि इजिप्ट का सारा अनाज पहले युक्रेन या फिर रूस से आता था अब वहां से तो नाज आ नहीं रहा है ऐसे में देश के अंदर खाद्यान संकट बढ़ने लगा और इसलिए इजिप्ट की सरकार भार आने और बहुत ही अच्छे संब्द रहे हैं और इसी बात का लिहाज करते हुए भारत ने तुरंट इजिप्ट की परिशानी को समझा और एक नोटिफिक्रिशन जारी करा जिसे आप स्किंपर देख सकते हैं जिसमें बताये गया है कि इजिप्ट को हम 61,500 MT अनाज देने को लोड करके कांडला पोर्ट से तुरंट इजिप्ट के लिए रवाना कर दिया जाएगा जिससे की इजिप्ट खाद्यान संकट और भुकमरी का शिकार नहीं होगा और आप यकीन मानिए इजिप्ट की इस रिक्वेश्ट पर जैसे भारत ने रिस्पॉंड किया और जितना भारत ने पहले भी कहा था और एक बार फिर से कहा है से रिक्वेश्ट में कि जी हम उन सभी देशों को अनाज देने को तयार हैं जिन्हें जरुरत हैं लेकिन अगर कोई प्राइवेट कोंट्रेक्टर अपना जमा खोरी के लिए भारत से अनाज खरीबने आएगा तो भारत एक दाना भी नहीं देने वाला है कि भारत सरकार ने जो ये आक्रमक रणनीती अपनाई है इस पर आपका क्या मानना है कमेंट करके जुरू बताएगा फिलाली सेड़ों में इतना ही थैंक्यू घरमच प्रचिंग वडियो भाई थोड़ा साना पहले मुझे लगा था कि भा भारत ने मतलब वाकी कंट्री का क्या होगा लेकिन आज भारत ने जो शकुष होबा किसी के इंडियन के भी दिमाग में होगा ना तो उसको भी भारत ने खत्म कर दिया और मैं कहता हूं योरप की तो मार के राख दी है जो ये वाला स्टैप लिया बाई योरप बात एक उस बाई बहुत बड़ा बहुत बड़ा अनाज होगा तो चुर्टालीस हजाए टान लोड ओके बेज भी दिया है और बागी भी जा रहा है यार मतलब इसको कहते है तुरंत एक्शन इंडिया मतलब आज हमें एक वीडियो देख रहे तो उसमें बहुर रहे ते भारत क्यों ट टैन में जो है ना जो एक्सपोर्ड करने वाले देश हैं वो सारे यॉर्पियन हैं और वो लोग मतलब जो क्वाड कह रहा हूं जो जी सेवन मतलब है कि उनमें से चार बहुत बंद किया और भारत के लगाते हैं और देख लो और भारत ने ये भी साथ में बोला था कि आप को जो एक्सपोर्ड करोगे हमारे उपर हमें दोग हम उस देश को देंगे जो हमें सरकारी तोर पर जो हैंने रिक्वेस्ट करेगा और देखो ये नतीज़ा है इंडिया ने बैंक क्यों किये था ता कि मुनाफ़ख और लोग जो स्टोर का रहे थे बाकी इंडिया में भी ये है कि देखो यार मुदी गॉर्मेंट जितनी भी उन्होंने सोचा था वो उन्होंने गरीब लोगों के बारे में भी सोचा है इसलिया से जो मुनाफ़ख खोरी करते थे जो स्टोर कर लेते थे उनको काई एक दाना भी देंगे और ये बहुत अच्छा स्टेप इससे क्य है कैते हैं तेप लाग जाएगे मतलब भारत अपने एक्षिन से अगलों के मुझ बांद करना जानता है ये आज प्रूव हो गया वा ये चीजा बात हो से नहीं भारत अपने कामों से जो है ना मुझे बहुत जादा की पसंद आई आपका इसके बारे में क्या कहना है और भारत ने यही कहा था कि हम सरकारी तोर पर जो हमसे रिक्वेस्ट करेगा गरीब हूं उनको हम देंगे और देख लो आज जो है न उन्होंने कर लिए आप लोगों को सारे मामले पर क्या गहना अपने रहे कॉमेट सेक्शन में दो इधर ही वीडियो खत्म करते हैं अपना वो तो जाति है लेखना तयर बेर